अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं shaheenhasan आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल वीडियो। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आज है ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी यानी कि हैप्पी रिपब्लिक डे, यानी कि आज का दिन जो है दोस्तों बहुत ही स्पेशल होता है, बहुत ही शुभ होता है, क्योंकि आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे। तो इंडिया में मतलब कि आप ये देखिए कि बहुत ही शानदार तरीके से इसका सेलिब्रेशन होता है, आप सभी जानते हैं। बिल्कुल हम इसके बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे, साथ में हम अपने अपडेट्स के बारे में भी बात करेंगे दोस्तों। तो वीडियो में आखिर तक मेरे साथ बने रहिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको लगातार मेरे चैनल से मिलते रहे। आज हम यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे दोस्तों बात करने जा रहे हैं, वो है हमारा WITHDRAWL। क्योंकि अभी जैसे कि मिस्टर ऐश के अपडेट्स के अकॉर्डिंग लोगों को लग रहा है कि अब हमारे नेक्स्ट वीक में जो हमारे जो विड्रॉल्स लगे हुए हैं वो हमें मिलने वाले हैं, और जिन लोगों ने अभी तक विड्रॉल नहीं लगाया है ये सोच करके कि इनको आएगा तब लगाएंगे या जब विड्रॉ आने का टाइम आएगा तब लगाएंगे, तो कल काफ़ी सारे लोगों के मैसेजेस आए, मैम हमें विड्रॉ लगाना नहीं आता है, कैसे लगाना है। तो बिल्कुल दोस्तों हम लोग सीखेंगे आज हम के विड्रॉ हमें कैसे लगाना है, लेकिन उससे पहले मैं ज़रूर चाहूँगी कि आज के दिन के बारे में हम ज़रूर बात करें, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस, जिसकी कि मैं सभी को, पूरे भारत को जो है बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहती हूँ। और दोस्तों मैं रहती हूँ दिल्ली में, तो दिल्ली में इसका जो सेलिब्रेशन होता है आपको पता है, पूरा इंडिया गेट, my goodness, बहुत ही ज़बरदस्त जो है यहाँ झांकियाँ निकलती हैं, बहुत ही अच्छा सेलिब्रेशन होता है हमारे इंडिया में, क्या इनफैक्ट हमारे दिल्ली में। और तो और देखिए दोस्तों, हमारा जो ONPASSIve है वो भी पूरा इन सभी हमारे जितने भी फेस्टिवल्स होते हैं या नेशनल हॉलीडेज़ होते हैं, हर चीज़ को सेलिब्रेट करते हैं कहाँ पर, हमारी वेबसाइट पर। जी हाँ दोस्तों, आज हमारी जो ब्रांड न्यू वेबसाइट आई है, वैसे वो आपको पता है एवरी मंडे आती है, लेकिन जो आज का दिन स्पेशल है तो हमारे मिस्टर ऐश ने आज के दिन भी हमारी स्पेशल वेबसाइट डिज़ाइन करी है हमारे इंजीनियर्स ने, तो आप लोग उसको जाकर विजिट कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत ट्राई कलर्स के साथ वेबसाइट है, जिसमें कि पूरा ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी का पूरा थीम दिया है, भारत का जो पूरा फ्लैग है उसका थीम है ट्राई कलर्स, जो कि आपने देखा कि ग्रीन, वाइट और ऑरेंज कलर की पूरी, मतलब इतना अमेजिंग है ना आज का वेबसाइट, देख के दिल खुश हो गया। वो कहते हैं ना दोस्तों, दिल दिया है जां भी देंगे ए वतन तेरे लिए, तो बिल्कुल वो वाली फीलिंग यहाँ पर आ गई हमारी वेबसाइट को देख करके। और बहुत ही आज जोश और जुनून है, क्योंकि हमारे जो है बहुत सारे अपडेट्स हमारे पास हैं। आज का दिन इतना स्पेशल है और हमारे पास जो वेबसाइट आई है वो भी स्पेशल आई है। तो दोस्तों अब बात करते हैं हमारे जो है विड्रॉस किस तरह से लगने हैं, क्योंकि जो सवाल आया हमारे लोगों का जो जानना चाहते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए कि उनको विड्रॉ किस तरह से लगाना है। तो दोस्तों विड्रॉ लगाना कोई मुश्किल काम नहीं है, आपको सिंपल अपने इकोसिस्टम में लॉगिन करना है, वहाँ जा कर के आपको जो हमारा मेन्यू बार होता है वहाँ पर टच करना है। मेन्यू बार में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आपके पास ऑप्शन आएगा वॉलेट का, तो वॉलेट पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पर भी दोस्तों आपको दो ऑप्शंस आएंगे, एक तो आपको आएगा वॉलेट का, एक आएगा आपको रेवेन्यू का। तो वहाँ पर आप वॉलेट ऑप्शन में जाएंगे और वहाँ पर भी आपको दिखाएगा फंडिंग वॉलेट और रेवेन्यू वॉलेट। आपको फिर जो है रेवेन्यू वॉलेट में भी दो ऑप्शंस आएंगे, यानी कि क्रेडिट वॉलेट और पे आउट वॉलेट। तो आपको पे आउट पर क्लिक करना है, वहाँ पर नीचे जो है ग्रीन कलर के बॉक्स में लिखा है विड्रॉ, यानी कि आपका जो सिग्नल है वो ग्रीन है और आप मिनिमम दोस्तों हंड्रेड डॉलर्स से जो है विड्रॉ लगा सकते हैं और twenty five dollars per day पे आप विड्रॉ लगा सकते हैं। मतलब एक दिन में आप सौ से लेकर पच्चीस हज़ार डॉलर तक का विड्रॉ लगा सकते हैं। और जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे विड्रॉ पे तो वो आएगा, वहाँ पर आपको आएगा, पूछेगा वो आपको are you sure you want to withdraw the O coins, आप अपने ओ कॉइन्स को विड्रॉ करना चाहते हैं। वहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, आपके बाद उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नीचे आपकी सारी डिटेल लिखी है। नेक्स्ट में आपको लिखना है enter your pay out O coins, आपको कितने ओ कॉइन्स जो है विड्रॉ लगाने हैं, सौ लगाने हैं, पाँच सौ लगाने हैं, हज़ार लगाने हैं, जो भी आपको लगाना है उतने डॉलर्स आपको वहाँ पर लिख देने हैं, उतने ओ कॉइन्स। यानी कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं पाँच सौ विड्रॉ लगा रही हूँ तो फाइव हंड्रेड ओ कॉइन्स मैं वहाँ पर लिख दूँगी। जस्ट आप आगे बढ़ेंगे दोस्तों तो सिंपली आपको जब विड्रॉ लगाना है तो आपके पास दो ऑप्शन आएंगे, बैंक अकाउंट में लगाना है या आपको क्रिप्टो में लगाना है। जो लोग क्रिप्टो में लगाना चाहते हैं तो उनकी जानकारी उनके पास पूरी मिल जाएगी, लेकिन यहाँ पर हमारे पास जो है आपको क्रिप्टो या बैंक पे क्लिक करना है। तो मान लीजिए मैंने बैंक पे क्लिक करा था तो मेरी, मेरे पास जो ऑप्शन आए हैं वो आए हैं, फर्स्ट नेम लिखना है आपको, then आपका सेकंड नेम लिखना है यानी कि लास्ट नेम लिखना है। उसके बाद आपको क्या है अपना ऑल्टरनेट ईमेल आईडी, ये सब वहाँ पर डला हुआ है, ओ मेल आईडी आपकी वहाँ पर डली हुई है। सेलेक्ट कंट्री, अब आप किस कंट्री से जो है विड्रॉ लगा रहे हैं, मान लीजिए मैं इंडिया से लगा रही हूँ, आप पाकिस्तान से लगा रहे हैं, बांग्लादेश से लगा रहे हैं या स्विट्ज़रलैंड से लगा रहे हैं, कहाँ से लगा रहे हैं, वो आपको अपनी कंट्री वहाँ पर मैंशन करनी है। ओके, फिर आपको अकाउंट होल्डर नेम यानी कि जिसका भी अकाउंट में आप पैसा ले रहे हैं, मान लीजिए मेरे, मुझे अपने अकाउंट में लेना है तो मैं अपना नाम लिखूंगी Shaheen Hasan. Account number, account number ज़रूर मैं वहाँ पर डालूंगी, जो भी मैं जिस भी बैंक में ले रही हूँ उसका अकाउंट नंबर क्या है मेरा। कंफर्म अकाउंट नंबर, आपको पता है ना अकाउंट नंबर हमें हमेशा कंफर्मेशन मांगता है, दो बार हमें लिखना होता है, एक बार शायद इनविजिबल आएगा, एक बार विजिबल होगा। उसके बाद आपको लिखना अपना बैंक का नाम, कौन से बैंक में आप अपना जो है विड्रॉ लेना चाहते हैं उसी बैंक का अकाउंट नंबर। मान लीजिए जैसे मेरे दो बैंक हैं, मैंने आपको कल तीन चार बैंक्स बताए थे, तो उनमें से मुझे कौन से बैंक में लेना है, मान लीजिए मुझे आईसीआईसीआई में लेना है या मुझे पंजाब नेशनल बैंक में लेना है या मुझे डीबीएस में लेना है, वो बैंक का नाम मैं यहाँ पर लिखूंगी और साथ में उसका जो है ब्रांच नेम भी लिखूंगी। ठीक है, पूरा बैंक ब्रांच नेम मुझे वहाँ पर मेंशन करना है। ओके, उसके बाद ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, बहुत लोग कंफ्यूज हैं आईएफएससी कोड या स्विफ्ट कोड, तो यहाँ पर दोनों ही ऑप्शन है। अगर आपने आईएफएससी कोड डाल दिया है तो घबराने घबराने की कोई बात नहीं है, आपका विड्रॉ उससे भी आ जाएगा। लेकिन जिन लोगों ने अभी विड्रॉ लगाना है और वो लगाना चाहते हैं तो आप लोग अपने ब्रांच को में जाएंगे और वहाँ से अपना ब्रांच, अपनी ब्रांच का आप लोग जा करके स्विफ्ट कोड उनसे ले लेंगे। उसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग ऑनलाइन यूज़ करते हैं या फिर आपके पास मोबाइल ऐप है आपकी उसकी बैंक की, तो आप वहाँ से भी अपना स्विफ्ट कोड निकाल सकते हैं। Then उसके बाद दोस्तों आपको भरना है वहाँ पर करेंसी, किस देश में आप, मतलब आपको कौन सी करेंसी में जो है आपको पैसा लेना है। यूएसडी डॉलर है वहाँ पर आप वही लिखेंगे, क्योंकि हम लोगों को यूएसडी डॉलर को इंडिया में या जैसे भी बांग्लादेश में जिस कर, जिसमें भी आपको करेंसी कन्वर्ट करनी है आपको, लेकिन यहाँ पर डालना है डॉलर्स, क्योंकि आप डॉलर्स में जो है ले रहे हैं। Then आपको वहाँ पर करना है नेक्स्ट। और जब ये सब आप फिल कर देंगे तो दोस्तों नीचे आपका पूरा विड्रॉज का डिटेल आ जाएगा। मान लीजिए आपने पे आउट ओ कॉइन जो आपने कितने लिखे हैं, मान लीजिए मैंने पाँच सौ डॉलर बोले थे तो पाँच सौ ओ कॉइन्स वहाँ पर मैं लिखूँ, आ जाएगा वहाँ पर। ऑलरेडी वो पूरी डिटेल आपको देगा कि आपने ये सब डाला है वहाँ पर। उसके साथ ही साथ नीचे आएगा पेमेंट प्रोसेसिंग फ़ीस। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि प्रोसेसिंग फ़ीस क्या है आपको पता है कि ट्वेंटी डॉलर अगर हम अकाउंट में लगाते हैं तो हमारा ट्वेंटी डॉलर कटेगा, यानी कि फाइव हंड्रेड में से अगर मैं रिडक्शन करती हूँ ट्वेंटी डॉलर का तो फोर एटी डॉलर्स जो है मेरे अकाउंट में जाएंगे। ओके, और अगर आप क्रिप्टो में करते हैं तो क्रिप्टो के ऑप्शंस उस तरह से आएंगे, आपको जो है क्रिप्टो में टेन डॉलर की फ़ीस लगेगी। तो बहुत ही सिंपल है, आप लोगों को घबराना नहीं है। एक ओ कॉइन जो है हमारा वन यूएसडी डॉलर के बराबर है, यानी कि one O coin is equal to one USD dollar. तो ये पूरा प्रोसेस था दोस्तों हमारे जो है विड्रॉ को लगाने का। क्योंकि दोस्तों देखिए मुझे जो है बैंक का प्रोसेस पता है क्योंकि मैंने बैंक में विड्रॉ लगाया है। अगर आप लोग क्रिप्टो में लगाना चाहते हैं तो आप क्रिप्टो पे क्लिक कीजिएगा, जो लोग क्रिप्टो की नॉलेज रखते हैं वो आसानी से लगा पाएंगे। ओके, सो अभी के लिए इतना ही दोस्तों। लगातार अपडेट्स के लिए बने रहे चैनल पर, बैक ऑफिस इकोसिस्टम पे बार बार नज़र बनाए रखें। Thank you so much, bye bye, take care.